Hello students, welcome back to Mehta Digital Classes. Students, today we are going to discuss our topic that is motions. आज हम पढ़ेंगे मोशंस के बारे में, गति के बारे में कि गति क्या होती है। ठीक प्रकार, ठीक है कि हमारे पास विभिन्न प्रकार की जो थिंक है, वस्तु है, उनमें से कुछ गति करती हैं और कुछ रेस्ट पोजीशन में पाई जाती हैं, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। देखो, there are so many thing around us. हमारे पास अनेक वस्तुएँ होती हैं, हमारे चारों ओर अनेक वस्तुएँ प्रेजेंट होती हैं। Some of them them are in motions, bodies that are moving. उनमें से क्या होती है, कुछ मोशंस करती है, कुछ गति करती है। बॉडीज डेट आर मूविंग, जैसे हमारी बॉडी की बात करें, हमारे शरीर की बात करें, वो क्या करता है, गति करता है। और there are some that are not moving and are at a rest. उनमें और कुछ वस्तुएँ ऐसी होती हैं जो मोशंस नहीं करती, रेस्ट पोजीशन में पाई जाती है। जैसे हमारे पास कुछ एग्जाम्पल है, some example that is butterfly, fish है, टेबल है, मून है, box, knife, spoon, fan, cow, buffalo, brick, car, wall, the list go endless. मतलब कुछ एग्जाम्पल है, ठीक है, इनमें से कुछ वस्तुएँ मोशंस करती है और कुछ रेस्ट पोजीशन में पाई जाती है। जैसे हम बात करें किसकी, बटरफ्लाई की बात करें, ठीक है, तो बटरफ्लाई क्या करती है, मोशंस करती है। तो बटरफ्लाई किसका एग्जाम्पल है, मोशंस का एग्जाम्पल है। जबकि हम बात करें फिश की, फिश क्या करती है, मोशंस करती है। समझ में आ गया। तो बटरफ्लाई, बटरफ्लाई, फिश, टेबल की बात करें, टेबल क्या करती है, मोशंस नहीं करती, गति नहीं करती, समय के सापेक्ष अपनी स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं करती, ठीक है। इसके बाद हम बात बात करें बॉक्स की, नाइफ की, चाकू, चाकू भी कोई मूवमेंट नहीं करता, समय के सापेक्ष कोई मूवमेंट नहीं करता, तो knife is a rest object या वस्तु। स्पून की बात करें, चम्मच की बात करें, चम्मच भी क्या है, एक रेस्ट ऑब्जेक्ट है, रेस्ट वस्तु है जो कोई मोशंस नहीं करता। फैन की बात करें, फैन क्या है, फैन मोशंस करता है, ठीक है। इसके अलावा काऊ की बात करें, काऊ और बफेलो क्या है, मोशंस करती है, ठीक है। इसके बात करें कार है, बॉल है, रेस्ट, इनमें से कुछ क्या है, कुछ वस्तुएँ मोशंस करती हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए मोशंस का मतलब होता है वे वस्तुएँ जो समय के सापेक्ष अपनी स्थिति में परिवर्तन करें, वो क्या होती है, गतिशील वस्तु होती है, ठीक है। और जो वस्तुएँ समय के सापेक्ष अपनी स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं करे उन्हें हम विराम वस्तुएँ भी बोलते हैं। समझ में आ गया।
देखो rest and motions are related. हम बात करें किसकी, मोशंस की और किसकी, रेस्ट की, ये दोनों क्या है, एक दूसरे के रिलेटिव टर्म है। रेस्ट का मतलब होता है विराम पोजीशंस, ठीक है, विराम मोशंस। एक होता है मोशन, ठीक है, गति, एक तो होता है गतिशील वस्तु, एक होती है विराम वस्तु, ठीक है। हम वस्तु के रूप में किसी भी चीज़ को ले सकते हैं, ठीक है। तो देखो imagining your are you are sitting in a compartment of the moving train, जिसे हम इमेजिन करते हैं कि हम ट्रेन के जो डिब्बे हैं उनमें बैठे हैं। You are in the motion relation to farmer starting standing in field और ट्रीज और the platform. जैसे हम बात करें कि you are motions in relation to a farmer standing in the field. जैसे हम क्या करते हैं, किसान क्या करते हैं, खेतों में क्या करते हैं, एक किसी भी व्यक्ति को क्या करते हैं, स्टैंडिंग खड़ा करते हैं और इन the platform. तो इन दोनों में ये दोनों क्या है, एक तरह से रिलेटिव टर्म है। Because you are position is changing with respect to them. क्या करते हैं, ये अपनी पोजीशन चेंज करते हैं विथ रेस्पेक्ट टू देम, ठीक है। However if you compare your position with respect to to the thing inside the train, that is other passenger, wall and roof of the train, fan etcetera. जैसे हम बात करें कि एक ही ट्रेन में कम से कम दो चार पैसेंजर हैं, ठीक है, तो हर पैसेंजर क्या करते हैं, कुछ रिलैक्स फॉर्म में बैठे रहते हैं, कुछ मूवमेंट करते रहते हैं, ठीक है, कुछ क्या करते रहते हैं। तो क्या होता है, हर पैसेंजर का अलग अलग वर्क है कि कुछ पैसेंजर क्या करते रहते हैं और कुछ क्या, ठीक है। इसके बाद बात करें that is other passenger wall and roof of the train and fan etcetera is not changing, ठीक है। Therefore in the relation to these object you are at rest, ठीक है। इसके अलावा बात करें कि उनमें से कुछ ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, you are a rest position में बैठे, जैसे किसी भी व्यक्ति का रेस्ट चुपचाप किसी भी जगह बैठना, तो वो कौन सी पोजीशन है उसकी, रेस्ट पोजीशन है, आराम। जैसे हम इंसान की बात करें, इंसान दोनों पोजीशन में होता है, वो मूवमेंट भी करता है और रेस्ट पोजीशन में भी होता है। समझ में आ गया। Therefore <clears throat> thus a object can be motions in relation to one set of the object while it is a rest in relation to another set of object. इसका मतलब है कि motion is relation to one set of object, कि जो मोशन होती है, गति होती है, relation to one set of object, कि कोई भी हमारे पास ऑब्जेक्ट है, कोई भी वस्तु है, ठीक है, उससे रिलेटेड है, वाइल जबकि it is a rest in relation to another set of object. जबकि हम रेस्ट की बात करें, आराम की बात करें, कोई भी आराम वस्तु है, ठीक है, तो वो उसे अनदर सेट मान सकते हैं। We can say that are rest and motion are relative term. तो हम बोल सकते हैं कि जो मोशन और जो रेस्ट होता है वो क्या है, दोनों ही क्या होते हैं, रिलेटिव टर्म होते हैं। It is the observe and surrounding that decide whether a ground object consider that rest and motions. और हम क्या ऑब्जर्व करते हैं, हमारे आसपास किसी भी वस्तु को देख के हम ऑब्जर्व करते हैं कि ये कौन सी पोजीशन में है। तो हम बेसिकली बोल सकते हैं कि मोशन क्या होते हैं, <clears throat> जो गति और जो रेस्ट होते हैं दोनों एक ही टर्म होते हैं। मोशंस का मतलब होता है, हम बात करें मोशंस का, मोशन का मतलब होता है कि कोई भी वस्तु क्या हो, गतिशील हो, समय के साथ टाइम टू मूवमेंट करे, तो मूवमेंट इन टाइम, टाइम के अकॉर्डिंग क्या करे, मूवमेंट करे, तो वो होता है मोशंस, ठीक है। और हम बात करें किसकी, रेस्ट की, कि कोई भी वस्तु समय के सापेक्ष एक विराम पोजीशन में हो तो वो क्या होता है, रेस्ट पोजीशन होती है उस वस्तु की। समझ में आ गया। जैसे हम बात करें मोशंस का मतलब एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे हम बात करें फ़ैन की, ठीक है, तो फ़ैन क्या है, this is example of motions. ये क्या करता है, समय के सापेक्ष मूवमेंट करता है। इसके बाद हम बात करें किसकी, हम बात करते हैं जैसे <clears throat> फ़िश की बात करें, फ़िश भी क्या करती है, फ़िश की बात करते हैं हम, फ़िश भी क्या करती है, समय के सापेक्ष मूवमेंट करती है। इसके अलावा हम बात करते हैं किसकी, जैसे बॉक्स, हमारे पास टेबल है, ठीक है, तो table is example of rest. ये किसका एग्जाम्पल है, विराम वस्तु का एग्जाम्पल है, विराम मोशंस का एग्जाम्पल है कि टेबल क्या करती है, समय के सापेक्ष कोई मूवमेंट नहीं करती, ठीक है। तो हम एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग बता सकते हैं कि कौन सी वस्तु मोशन में है और कौन सी वस्तु रेस्ट पोजीशन में है। जैसे हम कंपेयर करें कि देखो हमारे पास एग्जाम्पल है, जैसे मैंने एग्जाम्पल लिए हैं फिश, ठीक है, फिश है मेरे पास एग्जाम्पल, इसके अलावा बॉक्स है, मून है। आपको कैसे आइडेंटिफाई करना है, नाइफ है, कैसे आइडेंटिफाई करना है कि this is example of motion and this is example of rest. तो हम बात करें किसकी, फिश की, तो fish is example of motion. Fish क्या होती है, मछली क्या होती है, समय के अकॉर्डिंग क्या करती है, मूवमेंट करती है। इसकी बात हम बात करें बॉक्स की, बॉक्स क्या होता है, बॉक्स को हम कहीं पे भी रख दें तो वो समय के साथ कोई मूवमेंट नहीं करता, ठीक है। बॉक्स को हम अपने ही हाथों से उधर से उधर रखेंगे तभी वो मूवमेंट करेगा, ठीक है। इसके बाद हम बात करें मून, चंद्रमा। चंद्रमा क्या करता है? समय के सापेक्ष अपनी स्थिति में परिवर्तन करता है, गतिशील होता रहता है। तो this is example of motions. अब हम बात करें किसकी? नाइफ की। तो नाइफ क्या है? नाइफ कौन सा है, किसका एग्जाम्पल है? रेस्ट पोजीशन का, कि नाइफ समय के सापेक्ष अपनी स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं करता। इसके अलावा कुछ और एग्जाम्पल है, जैसे हम बात करें स्पून, चम्मच की बात करें, चम्मच कौन सा एग्जाम्पल है रेस्ट पोजीशन में। फ़ैन की बात करें, फ़ैन है मोशंस पोजीशन में। काउ बफेलो क्या है, वो भी समय के सापेक्ष क्या करती है, मूवमेंट करती रहती है, अपनी स्थिति में परिवर्तन करती रहती है। और सबसे मेन बात करें, हम अपनी बात करते हैं, जैसे ह्यूमन की बात करें, ठीक है, हम ह्यूमन की बात करते हैं तो ह्यूमन क्या करता है, ह्यूमन भी क्या करता है, समय के सापेक्ष अपनी ही स्थिति में परिवर्तन करता है, ठीक है। स्टूडेंट्स, हम नेक्स्ट वीडियो में टाइप ऑफ मोशंस के बारे में पढ़ेंगे कि मोशंस क्या होता है। मोशंस हम लीनियर मोशंस के बारे में पढ़ेंगे, रोटेशनल मोशंस क्या होती है उसके बारे में पढ़ेंगे, ओसिलेटरी मोशंस क्या होती है, पीरियडिक मोशंस क्या होती है, यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म मोशंस क्या होती है, ठीक है। इनके अलग-अलग एग्जाम्पल है, उनको आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सा एग्जाम्पल किस मोशंस का है। Okay students, thank you.